अस्सलाम वालेकुम। मोम के पकवान में आपका स्वागत है। मैं मुमताज़, मैं आज आपके लिए एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं, एक नई तरीके से कलेजी का सुक्का बना रही हूँ,
जिसमें मैं मटर डालूँगी। चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या सामग्री लगेंगी। ये आधा किलो मैंने कलेजी ली हूँ। इसमें दिल भी है जो अच्छे से साफ़ करके ली हूँ और तिल्ली है जो मैं उबाल के ली हूँ। ये पाँच मीडियम साइज़ की प्याज है, इसको अच्छे से काट के लिए। कर, खड़ा गरम मसाला है, दो दालचीनी के टुकड़े है, दो तेज़ पत्ता है, बारह काली मिरी है, एक बादियान का फूल है और लौंग है पाँच छः और चार इलायची है। ये छः हरी मिर्ची है जो कट करके मैंने चीर के ली हूँ। ये दो मीडियम साइज़ के टमाटर है, एक गरम सूखा मसाले है, एक चम्मच हल्दी है, एक चम्मच नमक है, एक चम्मच धनिया ज़ीरे का पाउडर है, एक चम्मच गरम मसाला है और एक चम्मच घाटी चटनी है। आप चाहिए तो लाल मिर्ची का पाउडर भी डाल सकते हैं। ये दही फेंट के ली हूँ एक कटोरी, आधी कटोरी दही फेंट के ली हूँ। अदरक लहसुन है तीन चम्मच और ये आधी कटोरी मटर है। चलिए मैं आपको बताती हूँ इसे कैसे पकाना है। देखिए चूल्हे पे हमने कुकर चढ़ा दिया है। अब इसमें हम तीन चम्मच तेल डालेंगे। आप चाहे तो इसमें राई का तेल भी डाल सकते हैं, मैं मीठा तेल डाल रही हूँ। तेल को हम थोड़ा गर्म होने देंगे, फिर इसमें हम अपने खड़े गरम मसाले डालेंगे। और खड़ा गरम मसाला डालने के बाद इसको थोड़ा तेल में अच्छा चलाना है ताकि इसकी एक खुशबू आए। हमारे गरम मसाले में अच्छी खुशबू आने लग गई है। अब इसमें हम अपनी प्याज डालते हैं और प्याज डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लेना है। चलिए हम अपनी प्याज अच्छे से चम्मच चला के अच्छे से लाल होने देते हैं। चलिए हमारी प्याज अच्छे से लाल हो चुकी है। अब इसमें हम अपने अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसको अच्छे से इसका कच्चापन निकलने तक इसको अच्छे से भूनना है। फिर हरी मिर्ची डालेंगे, फिर इसको अच्छे से भूनेंगे।
थोड़ा अच्छे से भूनने के बाद इसमें हम अपने टमाटर डालते हैं और टमाटर को अच्छे से चलाना चाहिए, सॉफ्ट होने तक के इसको ज़रा अच्छे से भुनना है। चलिए हमारे टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें हम अपने सूखे मसाले डालेंगे और इसको भी अच्छे से भुनेंगे। सूखे मसालों का भी एक कच्चापन निकलना चाहिए। अब इसमें हम थोड़ा पानी डालेंगे और इसको भुनेंगे ताकि हमारे मसाले पकड़े नहीं। आप भी मेरी तरीके से बनाइए। कभी भी सूखे मसाले डालने के बाद नीचे पकड़ता ही है, इसलिए आप भी पानी थोड़ा डाल के इसको चला लेना। अब इसमें हम अपनी बकरे की कलेजी डालेंगे और इसको भी अच्छे से भुनेंगे।
ध्यान रखिए, आपको तिल्ली अलग से गर्म पानी में उबाल के लेना है। अगर आप डायरेक्ट इसमें काट के डाल देंगे तो आपका सालन काला हो जाएगा। इसको इसलिए तिल्ली को अलग से उबाल के फिर इसको साफ़ करके इसमें डालना और दिल इसमें डायरेक्ट साफ़ करके डाल सकते हैं। चलिए अब इसे ढक के रख देते हैं। चलिए पाँच मिनट बाद मैंने ढक्कन खोल दिया है। देखिए हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है। इसको मैंने पाँच मिनट के लिए ढक्कन ढक के स्लो आंच पे रख दी थी। अब इसमें हम अपने मटर डालेंगे। मटर डालने के बाद भी इसको अच्छे से हिलाना है। चलिए इसमें हम अभी दही ऐड करते हैं। दही से सालन का कट अच्छा आता है और इसमें टेस्ट भी बढ़िया आता है। दही डालने के बाद इसे हम अच्छे से भूनेंगे और हल्का इसमें तेल आने देंगे। चलिए, जिसमें हम दही, जिसमें हम दही रखे थे, वो कटोरे से दो कटोरा हम पानी डालेंगे और इसको अच्छे से मिला देना है। अब इसे ढककर मीडियम आंच पे चार पाँच सीटी आने देंगे।
पाँच सीटी आने के बाद मैंने कुकर ठंडा कर दिया था। और देखिए, ढक्कन खोलने के बाद हमारे सालन में कितना अच्छा कट आया है। चलिए मैं आपको निकाल के बताती हूँ। देखिए हमारा मटर वाला कलेजी तैयार हो चुकी है। देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है और कितना अच्छा कट आया है। आप भी हमारे तरीके से बनाइए, आपको ज़रूर पसंद आएगा। मेरा वीडियो एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी। और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि सबसे पहले आपको मेरी रेसिपी देखने को मिले। और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कीजिए। चलिए कल फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।